आज हम स्टार्ट लेंगे अपना next chapter. This is chapter number 9 of your book. This is determination of income of certain business और profession on a presumptive basis. Basically इस चैप्टर में हम कुछ ऐसे बिजनेस की बात करेंगे, कुछ ऐसे बिजनेस हैं, कुछ ऐसी इनकम्स की बात करेंगे जो जिनमें एक चॉइस है कि वो अपनी इनकम फुली टैक्सेबल करवाएँ या प्रिजम्पटिव बेसिस पे करवाएँ। तो वो आपके जो बिजनेस हाउसेज हैं या जो बिजनेस हैं उनको हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सो, यहाँ पे हम सबसे पहले बात करने जा रहे हैं determination of profit and gains of eligible business. So this is under section 44AD. The provision of section 44AD are applicable to an eligible assessee who is engaged in an eligible business. अब यहाँ पे पॉइंट उठता है कि ये एलिजिबल असेसी कौन है, पहली बात। दूसरा कि एलिजिबल बिजनेस क्या है। इसको करने के लिए सबसे पहले मैं इसी स्लाइड में बिल्कुल नीचे एक्सप्लेनेशन दी हुई है, हम पहले उसी को पढ़ेंगे। एलिजिबल असेसी कौन हो सकता है जो इस determination of profit of eligible business यानी सेक्शन 44 AD में बेनिफिट ले सकता है, वो कौन हो सकता है? It can be और he can be an individual, HUF और partnership firm who is a resident but not a limited liability partnership firm. ये है आपका आ, कि कौन हो सकता है। दूसरा, who has not claimed, यानी ऐसा assessee who has not claimed deduction under any of the sections 10AA, 80IA, 80IAB, 80IB, then 80IBA, 80IC, 80IE, 80JJA, uh, then 80JJAA, 80LA, 80QQB and 80RRB. इन सब के अंडर में से किसी में भी उन्होंने कोई क्लेम डिडक्शन का, यानी कोई भी क्लेम नहीं किया। अब बात करते हैं एलिजिबल बिजनेस क्या है। That means any business except the business of plying, hiring और लीजिंग गुड कैरेजेस। ओके, जो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है, दैट uh, वो हमारा एक डिफरेंट बिजनेस है, उसको छोड़ के बाकी आपका कोई भी बिजनेस हो सकता है। और लेकिन उसके लिए एक कंडीशन और है, वो क्या है? हुज टोटल टर्नओवर और ग्रॉस रिसिप्ट्स। ओके, पूरे साल की जो उसकी ग्रॉस रिसिप्ट्स हैं या टोटल टर्नओवर है in the previous year does not exceed 2 crore rupees. Okay, so यहाँ तक उसकी मैक्सिमम लिमिट होनी चाहिए, तब आपका ये प्रिजम्पटिव वाली चॉइस उसको मिल सकती है।
अब ये प्रिजम्पटिव वाली चॉइस है क्या? यानी उसका सारी इनकम टैक्सेबल नहीं होगी, सारी यानी ग्रॉस रिसिप्ट्स टैक्सेबल नहीं होंगी, सिर्फ उसका कुछ पोर्शन जो है वो टैक्सेबल माना जाएगा। अब वो कुछ पोर्शन कितना है, सबसे पहले अब हम वापस आ रहे हैं अपने पॉइंट पे। The income from such business shall be presumed, presumed है टू बी, एक्चुअल नहीं है, हम प्रिज्यूम कर रहे हैं। Okay, so first six percent of the total turnover और ग्रॉस रिसिप्ट्स, सिर्फ छह percent, okay, that will be presume to be taxable. Okay, लेकिन ये कब सिक्स परसेंट होगा? When the gross receipts are received by an account payee cheque और an account payee bank draft और use of electric electronic clearing system through a bank account during the previous year or before the due date of furnishing the return of income in respect of the previous year. तो जो भी पेमेंट मिली है वो उसको कैश में नहीं मिली है, ये सारे मोड्स के थ्रू मिली है, and that is either previous year खत्म होने से पहले या फिर due date of filing of return से पहले उसको ये सारी पेमेंट्स इन मोड से मिल चुकी है। तब हम सारा नहीं लेंगे, हम हमारे पास ऑप्शन क्या है, six percent will only will become taxable. दूसरा, the benefit of six percent presumed income shall also apply to an assessee who receives the payment through such other prescribed electronic modes. इसके अलावा भी जो अभी हमने ऊपर मोड्स करे हैं उसके अलावा भी कोई और अगर कोई नया इलेक्ट्रॉनिक मोड आ जाता है तो उसके थ्रू भी अगर आपको पेमेंट हुई है वो तब भी आपका सिक्स परसेंट वाली कैटेगरी में ही आएगा। ओके, ये तो हुई सिक्स परसेंट। कभी-कभी एट परसेंट हम लेते हैं, वो कब लेते हैं? एट परसेंट हम लेंगे उसी टोटल टर्नओवर का या ग्रॉस रिसिप्ट्स का जब हमें जो पेमेंट्स मिली हैं प्रीवियस ईयर के ख़त्म होने से पहले या आ, हमारी ड्यू डेट ऑफ रिटर्न से पहले जो पेमेंट्स मिली हैं, that is not according to the above, जो ऊपर हमने कैटेगरीज करी हैं पेमेंट की आ, अपनी आ, जो है नेटवर्किंग के थ्रू, ओके, आ, या बैंक ड्राफ्ट के थ्रू। सो इस तरह से आ, अगर आपकी आपको पेमेंट नहीं मिली है तब आपका जो अमाउंट होगा that will not be six percent, it will be eight percent. अब ये याद रखिए हमने दोनों पॉइंट्स में पूरी ग्रॉस रिसिप्ट्स नहीं ली, ओके, पूरी इनकम नहीं ली, तो याद रखिए इन इस सिक्स परसेंट में से या इस एट परसेंट में से हम कोई डिडक्शन भी माइनस नहीं करेंगे। अपने बिजनेस हेड में हम जब पूरी इनकम लेते हैं, पूरा प्रॉफिट लेते हैं, तो हम डिडक्शंस भी माइनस करते हैं, लेकिन इस केस में हम कोई डिडक्शन माइनस नहीं करेंगे, नॉट इवन डेप्रिसिएशन। ये याद रखिएगा। अब ये जो कुछ मैंने आपको बताया हम इसको इस इलस्ट्रेशन की मदद से करेंगे।
Illustration number 1, Mr. Nath is engaged in the business of civil construction. His gross receipts from such business are, that is 120 lakhs only. Okay, so this is not more than 2 crores. Okay, uh, during the previous year 2019 and 20. Okay, uh, so this is, uh, he wants to pay tax on his income assuming the income that is at the rate of 8%. तो उसने अपनी चॉइस बता दी है 8% के अकॉर्डिंगली। ओके, वो अपना, अ, जो है इनकम कंसिडर करना चाहता है। अब देखिए आगे ज़रा, further against such income he wants to claim a depreciation. ये याद रखिएगा, अब इसको ये डेप्रिसिएशन का खर्चा इसके प्रॉफिट में से माइनस नहीं होगा, क्योंकि हम सारा प्रॉफिट नहीं लेंगे बल्कि टोटल ग्रॉस रिसिप्ट्स का लेंगे सिर्फ 8%। तो उस 8% में से आप डेप्रिसिएशन माइनस नहीं करेंगे। ओके, लेकिन हाँ, डेप्रिसिएशन आप रिटर्न डाउन वैल्यू, अपने जो एसेट है प्लांट एंड मशीनरी, उसकी रिटर्न डाउन वैल्यू निकालने के लिए अलग से वर्किंग नोट्स में माइनस कर देंगे, लेकिन हमारे प्रॉफिट में से ये डेप्रिसिएशन माइनस नहीं होगा। तो मैं पढ़ने जा रही हूँ क्या, अ, बताया जा रहा है। Further against such income he wants to claim depreciation at the rate of 15% on plant and machinery. Okay, written down value जिसकी है 10 lakhs on the जो आपका प्रीवियस ईयर है उसके शुरुआत में। शुरुआत कब हुई प्रीवियस ईयर की? 1 अप्रैल 2019 को। ओके, तो वैल्यू क्या थी? 10 लाख। अब करंट ईयर की डेप्रिसिएशन आप इसमें से माइनस करेंगे और साल के आखिर में प्रीवियस ईयर के आखिर की रिटर्न डाउन वैल्यू आपको मिल जाएगी। ओके, आगे पढ़ रही हूं मैं। Which he used for the aforesaid business, find out his income assessable under the head profit and gains of business और प्रोफेशन। और साथ ही साथ इन्होंने कहा है रिटर्न डाउन वैल्यू भी कैलकुलेट करो of your plant and machinery. तो देखते हैं नीचे आपको पॉइंट दिया जा रहा है, इनकम जो आपकी कैलकुलेट हो रही है वो है सिर्फ 8% ऑफ 120 लैक्स और वो कितना बना? 9,60,000। ये फुली टैक्सेबल होगा। ओके, नाउ लेकिन इसमें से हम माइनस कुछ नहीं करेंगे। दूसरी चीज उन्होंने जो आपसे पूछी है वो है रिटर्न डाउन वैल्यू, यानी closing written down value that is at the end of the year. अब वो देखने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमारी रिटर्न डाउन वैल्यू शुरू में कितनी है? 10 लैक्स, उसमें से हम माइनस करेंगे उसका 15% और हमारे पास आ जाएगी written down value at the end of the year. Okay, so ये है आपका इलस्ट्रेशन 1। इसी से मिलता जुलता हम बात करेंगे इलस्ट्रेशन 2 की।
Illustration 2 है आपका, a businessman is eligible to compute his income under section 44 AD. From the following information, compute his business income. Sale by electronic clearing system. तो हमारा फॉर्मूला क्या लगेगा, कितना परसेंटेज? 6%। लेकिन अदर सेल इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के अलावा इट इज 8%। तो आप लेंगे, अ, फर्स्ट पॉइंट का दैट इज 6% और दूसरे पॉइंट का that is 8%। Is that clear? And the total income will be your taxable income, that is business income. Okay, अब सेकंड पॉइंट पे आ रही हूँ मैं। This is determination of profits and gains of business and profession, okay, uh, under section 44 ADA. Eligible assessee, any assessee resident in India who is engaged in a profession. पहले वाला पॉइंट था हमारा बिजनेस से रिलेटेड, अब बात कर रहे हैं प्रोफेशन से रिलेटेड। ओके, उसके बाद जिसकी, अब यहाँ पे कौन सा प्रोफेशनल है, whose total gross receipts do not exceed 50 lakhs in the previous year. Businessman के केस में हमने पहले वाले पॉइंट में, अ, 44 AD में क्या किया था, it was the limit was 2 crore. लेकिन प्रोफेशनल के केस में अंडर सेक्शन 44 ADA क्या है, 50 लैक्स। ठीक है, सो ये आपकी कंडीशन है। अब जब हमने बिजनेस की बात करी थी तो हमारे पास दो ऑप्शन थी, इधर 6% और 8%। जब हम यहाँ पे 44 ADA में बात कर रहे हैं, it is 50% of the total gross receipts. Okay, तो यहाँ पे भी ध्यान में रखिएगा कि आपकी वही कंडीशंस एप्लीकेबल हैं, इसमें से कोई भी डिडक्शन आप माइनस नहीं करेंगे। Okay, not even depreciation. Is that clear? लेकिन अगर एक व्यक्ति, अगर एक पर्सन प्रॉपर अपनी प्रोफेशनल इनकम दिखाना चाहता है तो उसको प्रॉपर अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स रखनी पड़ेंगी और उनको ऑडिट भी कराना पड़ेगा। Is that clear? लेकिन 44 ADA में कोई इस तरह की आपके पास कंडीशन नहीं है। Okay, now we come to the third type of, uh, business जो आपका प्रिजम्पटिव में हम करेंगे, determination of profit and gains of business of plying, hiring और leasing good carriages, goods carriages. Okay, this is under section 44 AE. Sections बहुत ज़रूरी हैं यहाँ पे याद करने। अब ये किसके लिए है? ये हम बात कर रहे हैं जो ट्रांसपोर्ट का बिजनेस है। Okay, so the provisions of section 44 AE are applicable to an assessee who is engaged in the business of plying, hiring और leasing of goods carriages. Okay, और कौन से बिजनेसमैन की बात कर रहे हैं? जिसके पास, जिसके पास who owns not more than 10 goods carriages at any time during the previous year. जो ट्रांसपोर्टेशन के बिजनेस कर रहा है उसके पास जो वो ट्रांसपोर्ट है उसका, ओके, जैसे अगर हम ट्रक्स की बात करें, ठीक है, लॉरीज की बात करें, तो उसके पास नंबर ऑफ लॉरीज या नंबर ऑफ ट्रक्स जो हैं जो उस कैरेज के लिए वो किराए पे देता है, ठीक है, उसका नंबर 10 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। He should be the owner of not more than 10 goods carriages. Is that clear? ये एक कंडीशन है। अब आगे बात करेंगे, the income of such business shall be presumed to be the aggregate of the profit and gains from all the goods carriages owned by him in the previous year. और जिसको हम कंप्यूट कैसे करेंगे, उन्होंने कहा कि, अ, जितने भी उसके पास गुड कैरेजेस हैं सबका हम एक तरह से अमाउंट कैलकुलेट करेंगे और सारा जो टोटल होगा that will become taxable under section 44 AE. लेकिन उसको कैलकुलेट कैसे करेंगे ये डिसाइडेड है। देखिए जरा, the presumed income from heavy goods, okay, heavy good vehicle अगर है, शैल बी, उसके लिए आप वैल्यू कैसे कैलकुलेट करेंगे, shall be 1000 rupees per ton, okay, of gross weight of vehicle और unladen weight as the case may be. ठीक है, आप क्या करेंगे, 1000 को मल्टीप्लाई करेंगे जितने भी टन्स की उसकी कैपेसिटी है उसके साथ, और साथ में आप मल्टीप्लाई करेंगे with the number of months also. अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा जो मैं पढ़ने जा रही हूँ, फॉर एवरी मंथ और part of a month during which the heavy goods vehicle is owned by the assessee in the previous year. याद रखिएगा, आपके पूरे मंथ्स तो हम लेंगे, कंप्लीट मंथ्स, ओके, लेकिन उसके साथ जुड़े हुए अगर दिन भी हैं, चाहे एक दिन भी क्यों ना हो, आप उसको एक महीना मानेंगे। ओके, सो जैसे 9 मंथ्स और 20 डेज हैं तो आप उसको क्या मानेंगे, 10 मंथ्स, और आप इसके साथ भी उसको मल्टीप्लाई करेंगे। So that mean 1000 multiply by that is, uh, tons, okay, and multiply by ये आपका number of months. Is that clear? उसके बाद ये तो है हैवी, uh, गुड कैरेजेस, ठीक है, बड़े आपके जो ट्रांसपोर्ट, uh, हैं उनके लिए। लेकिन अगर आपका जो व्हीकल है वो मीडियम या लाइटर है, okay, the profits and gains from each goods vehicle other than the heavy, heavy को छोड़ के मीडियम है या लाइट है, shall be 7500 for every month और part of a month during which the goods vehicle is owned by the assessee in the previous year. यहाँ पे आप 7500 को मल्टीप्लाई करेंगे विद the months, सिर्फ आप मंथ से मल्टीप्लाई करेंगे, जबकि पहले वाले में आपने 1000 को टन्स के साथ भी मल्टीप्लाई करा, ये ध्यान में रखिएगा। अब हम बात करते हैं ये हैवी और लाइटर जो व्हीकल है उसकी पहचान। क्वेश्चन में तो आपको दिया होगा लेकिन पता होना चाहिए आपको, एक्सप्लेनेशन दी हुई है। Heavy good vehicle means any good carriage the gross weight of which exceeds 12,000 kgs.
यानी 12 टन से, आ, जो है ज़्यादा है। ओके, उसके बाद however an assessee may declare a sum higher than the aforesaid sum. Okay, आ, उसके बाद नीचे आपका दिया जा रहा है when the income is presumed to be under section 44 AE, उसमें से कोई भी डिडक्शन, कोई भी खर्चा आप माइनस नहीं करेंगे। ओके, सो ये सारी चीज़ें जो हैं हम आगे पढ़ेंगे, अपने मदद लेंगे हम इलस्ट्रेशन की। Illustration number 3, a truck operator assessee owns two heavy goods vehicle. Two heavy goods heavy goods vehicle है बेटा। ओके, ग्रॉस वेट जिनका 15 टन ईच है, 12 टन से ज़्यादा है ना, so that is heavy goods vehicle for a for 9 months 14 days. Okay, ये उसके अलावा दो तो हैवी गुड्स हो गए, व्हीकल हो गए, और 7 लाइट गुड्स व्हीकल है फॉर कितने मंथ्स uh, के लिए, कितने दिन के लिए, 7 months 23 days. Okay, during the previous year he did not keep any accounts for freight receipts and expenses. Okay, compute his income from business under section 44 AE of the Income Tax Act. सबसे पहले तो हम ये देखेंगे क्या ये सेक्शन 44 AE के लिए एलिजिबल भी है। उसके लिए कंडीशन क्या थी, 10 व्हीकल से ज़्यादा उसके व्हीकल्स नहीं होने चाहिए। ज़रा टोटल करो, 2 प्लस 7 9, इसके पास तो सिर्फ 9 व्हीकल्स हैं, तो इसका मतलब yes he is eligible for, that is under section 44 AE presumptive income. Okay, ये हमने डिसाइड कर लिया। अब जाएंगे हम कैलकुलेशन पे। हैवी गुड व्हीकल के लिए जो फॉर्मूला आप लगाएंगे वो है number of vehicle multiply by 1000 multiply by that is tons, कितने टन्स की कैपेसिटी है, okay, and multiply by the total time period. Okay, so यहाँ पे फॉर्मूला क्या लगेगा, कितने व्हीकल्स थे आपके, 2 मल्टीप्लाई बाय 1000, कितने टन का एक था, 15 टन्स का, मल्टीप्लाई करेंगे 15 से एंड मल्टीप्लाई करेंगे ऊपर क्वेश्चन में देखिए जरा क्या दिया हुआ था, 9 मंथ्स एंड 14 डेज, एंड मैंने कहा चाहे एक दिन भी हो आप उसको एक महीना मानेंगे, तो टोटल मंथ्स कितने हो गए आपके, 10 मंथ्स, तो 10 से आप मल्टीप्लाई करेंगे एंड पूरा आंसर आपका आ रहा है 3 लाख रुपीस। ये तो हुआ हैवी गुड्स के लिए। अब लाइट गुड व्हीकल की बात करते हैं, कितने थे आपके, 7। ओके, तो 7 multiply by 7500 multiply by total months. Okay, 7 months 23 days को हम कन्वर्ट कर देंगे कितने में, that is 8 months. सो 8 से मल्टीप्लाई कर देंगे और आपका आंसर आ जाएगा 4,20,000। दोनों का टोटल किया 7,20,000 will become taxable. उसके बाद नेक्स्ट इसी में रिलेटेड है इलस्ट्रेशन 4।
Uh, a partnership firm is engaged, that is in the business of plying and hiring good carriages. The firm wants to compute its income under section 44AE. From the following information, compute the business income of the firm. The firm has 9 light good vehicles, out of which 2 were purchased on hire purchase system on 20th January इसी साल प्रीवियस ईयर में 2020 में। सो, इसका मतलब हम ये टोटल 9, uh, गुड व्हीकल्स को हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं। एक तो हमारे कितने होंगे, सेवन, सेवन व्हीकल्स हमारे हैं जो हमने पूरे 12 महीने यूज करे, ओके, जो चले आ रहे हैं पूरे 12 महीने हमने उनको यूज किया। लेकिन दो व्हीकल ऐसे हैं जिनको आपने खरीदा मिड जनवरी में, 20 जनवरी को। इसका मतलब उसको कितने महीने कितने, अ, दिन यूज करा, अगर आप देखें तो आधा महीना हो गया, कितना कब का, दैट इज 11 डेज हो गए आपके जनवरी के, फरवरी पूरा यूज करा, मार्च पूरा यूज करा, ओके, तो कितने हो गए टू एंड हाफ। लेकिन टू एंड हाफ को हम कितना मानेंगे, 3 मंथ्स। तो आप देख सकते हैं फॉर्मूला क्या लग रहा है, seven into seventy five hundred into twelve, और दूसरा दो व्हीकल जो आपने जनवरी में खरीदे, 2 multiply by seventy five hundred multiply by 3, okay, तो इन दोनों का टोटल करके आपकी टोटल बिजनेस इनकम आ गई 6,75,000। अब हम बात करेंगे एक और बिजनेस की, ओके, और वो बिजनेस क्या है जो आपके वेरियस, uh, इन्वेस्टमेंट्स के एजेंट्स होते हैं। So the fourth point is determination of commission income of agents of LIC of India, UTI etcetera. The income of authorized commission, they are authorized commission agents, okay, जो आपको एक मीडिएटर होते हैं आपकी इन कंपनीज और, अ, जो कस्टमर है उनके बीच, और उनको बदले में कस्टमर बनाने के लिए कमीशन मिलती है। So basically we are talking about that commission income, okay. The income of the authorized commission agents of LIC, Unit Trust of India, Post Office, Government Securities, Public Provident Fund and Notified Mutual Fund shall be computed as under. इसको हम दो कैटेगरीज में डिवाइड करेंगे। पहला A, where the commission is not more than 60,000. आपकी जो कमीशन का टोटल अमाउंट पूरे साल की कमीशन का है वो 60,000 तक है, उससे ज़्यादा नहीं है, ओके। तो इसके लिए हम सबसे पहले कैलकुलेशन करेंगे।
If the total commission during the previous year, okay, first year, renewal commission and bonus commission, क्योंकि कमीशन की भी वैरायटी है। फर्स्ट ईयर कमीशन नया कस्टमर बनाया जब, रिन्यूअल कमीशन पुराने कस्टमर की इंश्योरेंस को रिन्यू करवाया जब, एंड तीसरा है आपको बोनस मिलता है, that is the bonus commission, okay, does not exceed rupees sixty thousand and detailed accounts for the expenses incurred by him are not maintained. तभी वो आ रहा है आपकी इस कैटेगरी में, क्योंकि उसने प्रॉपर अकाउंट्स मेंटेन नहीं करे हुए। ओके, सो यहाँ पे आपकी प्रिजम्पटिव बेसिस पे कैसे हम कैलकुलेशन करेंगे उसकी इनकम की, ये एक चार्ट के थ्रू समझाया जा रहा है जिसके कॉलम्स हैं। सबसे पहले पर्टिकुलर्स ऑफ कमीशन, यानी कमीशन कौन से वाले की हम बात कर रहे हैं। अब सेकंड में हम बात करेंगे कि इस कमीशन में से हम कितनी डिडक्शन माइनस करेंगे, हमें छूट मिल रही है, कुछ डिडक्शन हम माइनस करेंगे और हमारी जो मैक्सिमम डिडक्शन है वो कितनी हो सकती है, कितनी हम मैक्सिमम कर सकते हैं, ये यहाँ पे आपके लास्ट, लास्ट कॉलम में दिया हुआ है। तो पहले बात करते हैं एल आई सी एजेंट्स, ठीक है, तो life insurance corporation of India के जो एजेंट्स हैं उनकी, उसको भी आगे हम डिवाइड कर रहे हैं। First, where separate figures of first year and renewal commission is available. Okay, जब आपको पता है कि आपका पूरे साल में कितनी तो नए कस्टमर के लिए कमीशन मिली और कितनी रिन्यू करवाने वाले कस्टमर के लिए कमीशन मिली, ये डाटा आपको पता है। तो अगर आपको फर्स्ट ईयर की कमीशन का अलग से डाटा पता है तो आप उसमें से माइनस करेंगे उसका फिफ्टी परसेंट। ओके, दिस ये दिया हुआ है। और रिन्यूअल कमीशन का डाटा भी आपको पता है तो रिन्यूअल कमीशन में से आप माइनस करेंगे फिफ्टीन परसेंट। ओके, ये हुआ आपका पॉइंट। लेकिन ये दोनों का टोटल ट्वेंटी थाउजेंड से ज्यादा नहीं हो सकता। So that mean this amount और twenty thousand whichever is less आपकी डिडक्शन का अमाउंट है। अब बात करते हैं नेक्स्ट बी पॉइंट में, which separate figures are not available. हमें पता ही नहीं, कोई हमारे से पूछ रहा है कि भाई आपकी, अ, फर्स्ट ईयर कमीशन कितनी है और रिन्यूअल कमीशन कितनी है, तो हमें पता ही नहीं है क्योंकि हमने तो प्रॉपर अकाउंट्स रखे ही नहीं हुए। हम तो सिर्फ ये पता है कि हमारी टोटल कमीशन इतनी है, उसमें से कितनी फर्स्ट ईयर की है और कितनी आपके रिन्यूअल वाले कस्टमर की है, ये हमें पता ही नहीं। तो आप क्या करेंगे, टोटल कमीशन में से एक ही बार एक चीज माइनस करेंगे और वो क्या माइनस करेंगे, उस कमीशन का thirty three one by three percent.
Is that very clear? लेकिन ये भी अमाउंट बीस हजार से ज्यादा नहीं हो सकता। सो मैक्सिमम लिमिट जो इन्होंने लगा दी है वो है ट्वेंटी थाउजेंड। अब हम बात करते हैं अपनी तीसरी कमीशन की जो हमें मिलती है, that is known as bonus commission. इसमें से आपको कोई डिडक्शन नहीं मिलेगी। तो डिडक्शन जो आपको मिल रही है वो सिर्फ मिल रही है फर्स्ट ईयर कमीशन पे और रिन्यूअल कमीशन पे, ये याद रखिएगा। अब हम बात करते हैं बाकी एजेंट्स, यूटीआई के, पोस्ट ऑफिस के या बाकी, इन सबको जितनी भी कमीशन पूरे साल में मिलेगी उसमें से एक ही डिडक्शन माइनस होगी और वो है fifty percent. Is that very clear? So there is no limit also. Okay, so ये है जब सिक्सटी थाउजेंड से ज़्यादा आपकी कमीशन नहीं होती। अब नेक्स्ट बात करेंगे where the commission is more than sixty thousand, that is the B point. No ad hoc deduction will be allowed to the agents whose gross aggregate commission exceeds sixty thousand. They will be allowed deduction as per the provisions of section thirty to forty-three B of the Income Tax Act. इसका मतलब ये वाले persons presumptive की कैटेगरी में नहीं आएंगे। तो presumptive की कैटेगरी में कौन आ रहे हैं? सिर्फ वो, सिर्फ वो व्यक्ति जिनकी कमीशन का अमाउंट सिक्सटी थाउजेंड तक है, उससे ज्यादा नहीं है। ओके, आगे आ जाइए। जब भी आपको कमीशन मिलती है, if the aggregate commission on insurance business exceeds fifteen thousand, अगर आपकी कमीशन पंद्रह हजार से ज़्यादा होती है तो याद रखिए इस पे कटता है टीडीएस, और टीडीएस का रेट क्या है? That is generally ten percent. लेकिन अगर आप इंडिविजुअल हैं तब आपके लिए टीडीएस का रेट कटा जो होगा वो है फाइव परसेंट। तो इंडिविजुअल को छोड़ के बाकी सबके लिए टीडीएस का रेट है टेन परसेंट और इंडिविजुअल के लिए फाइव परसेंट। लेकिन टीडीएस कटेगा कब? जब आपकी कमीशन का अमाउंट, इंश्योरेंस कमीशन का अमाउंट पंद्रह हजार से ज्यादा है। ओके, सो ये सब कुछ हम करेंगे कुछ क्वेश्चंस की मदद से। We talk about illustration six. In the following cases, अब ये केसेस कितने हैं? तीन, ए बी सी। इन्होंने आपको इंफॉर्मेशन दी है इंश्योरेंस कमीशन की। Okay, first year commission, renewal commission, bonus commission, और तीनों का जरा आप टोटल देखिए, तीनों में से किसी का भी टोटल सिक्सटी थाउजेंड से ज्यादा नहीं है। इसका मतलब ये हमारे Presumptive की कैटेगरी में आएंगे और इनमें से हम डिडक्शन माइनस करेंगे। ओके, सो अब बात करते हैं सॉल्यूशन की। हम एक एक करके बात करेंगे। फर्स्ट वाला ए, ए वाले की बात करेंगे, case A. First year commission है ten thousand, ten thousand first year commission है, अलग अलग हमें डाटा पता है, तो फर्स्ट ईयर कमीशन में से कितना माइनस होना है? फिफ्टी परसेंट। उसके बाद रिन्यूअल कमीशन में से कितना होना है? Fifteen percent. बोनस कमीशन में से कितना होना है? निल।
हम उसमें से माइनस नहीं करते। ओके, ज़रा 50% और 15% हम कैलकुलेट करा, वो कितना बना? 5,000 एंड 4,500, और टोटल आपका 20,000 से कम है। तो अब इसको आप माइनस करेंगे, 10,000 माइनस 5,000 कितना बचा नेट इनकम? 5,000। 30,000 माइनस 4,500, 25,500, और bonus commission as it is taxable होगा। ओके, तो कितना बन गया? 48,500। ये केस ए का आंसर है। केस बी सिमिलर है, फर्स्ट ईयर कमीशन 30,000 में से कितना माइनस करा? 50%। ओके, उसके बाद रिन्यूअल कमीशन 15,000 में से माइनस करा 15%, एंड बोनस कमीशन में से कितना माइनस करा? निल। अब ज़रा अमाउंट निकालेंगे, 50% और 15% कितना बना? 15,000 एंड 2,250, और आप टोटल करके देखिए ये बन रहा है 20,000 से कम। तो अब आप इसको माइनस करना शुरू कर सकते हैं, 30,000 माइनस 15,000, 15,000 माइनस 2,250 and 10,000 as it is taxable होगा, और इन तीनों का टोटल करके बन रहा है 37,750। अब बात करते हैं केस सी। प्लीज इसको जरा ध्यान से देखिएगा। First year commission, renewal commission, bonus commission दिया हुआ है। आ, 35,000 में से माइनस करेंगे 50%, 20,000 में से माइनस करेंगे 15% और 4,000 में से माइनस करेंगे निल। अब जरा अमाउंट कैलकुलेट करते हैं, कितना बना डिडक्शन का अमाउंट? 17,500 और 3,000, टोटल बन गया है 20,500। हम 20,000 से ज़्यादा तो डिडक्शन दे ही नहीं सकते। अब ऐसे में आप इसको अलग-अलग माइनस नहीं करेंगे, आप करेंगे सब इनकम्स का टोटल, और इनकम्स का टोटल बेटा कितना बना? 59,000। और इसमें से एक बारी एक ही डिडक्शन आप माइनस करेंगे और वो है मैक्सिमम 20,000। तो 20,000 आप माइनस करेंगे और आपका आंसर आ रहा है 39,000। तो ये केस ए, बी और केस सी में फर्क है। ओके, ध्यान से करिएगा। उसके बाद नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, from the following information determine the taxable income from the commission on presumptive basis. Okay, लेकिन Presumptive बेसिस में कब आएगा? जब आपकी कमीशन का टोटल 60,000 तक है, उससे ज्यादा नहीं है। ओके, मिस्टर ए इंडिविजुअल है, याद रखिएगा, received from LIC in March 2020 as commission after TDS, यानी ये जो अमाउंट्स हैं आपके ये टीडीएस कटने के बाद के हैं, नेट अमाउंट हैं, जबकि हम तो क्या लेते हैं हमेशा अपनी इनकम में ग्रॉस अमाउंट, तो हमें इनको ग्रॉस अप करना पड़ेगा।
और मिस्टर ए इंडिविजुअल हैं। इंडिविजुअल के केस में टीडीएस का रेट क्या था, अभी मैंने बताया था, it is 5%। Okay, so gross up करेंगे हम अपनी ये तीनों इनकम्स को। तो चेक करिए, सबसे पहले सॉल्यूशन में इन्होंने यही किया हुआ है। First year commission 28,500 multiply by 100 divided by 95। Why 95? क्योंकि आपको जो ये अमाउंट दिया हुआ है वो है 95%, 5% तो कट चुका है और हमें कैलकुलेट क्या करना है, 100%। तो ये मैथ्स की इक्वेशन की तरह है कि अगर 95% अमाउंट है 28,500 तो ग्रॉस अमाउंट 100% कितना होगा, that will be 30,000। Is that very clear? ये मैथ्स की बिल्कुल इक्वेशन की तरह हम इसको करेंगे। रिन्यूअल कमीशन की बात करते हैं। 95% 5% कटने के बाद कितना है, 19,000। तो 100% कितना होगा, multiply by 100 divided by 95, that comes to 20,000। अब आ जाइए बोनस कमीशन में, 95% 5% कटने के बाद कितना है, 5,700। 100% हमें कैलकुलेट करना है, ग्रॉस अमाउंट कैलकुलेट करना है, तो 5,700 मल्टीप्लाई बाय 100 डिवाइडेड बाय 95। अब देखो ज़रा, तीनों आपका टोटल आ गया 56,000। ये 60,000 से कम है, तो क्योंकि कम है तो ये प्रिजम्पटिव वाले इसके रूल्स अप्लाई होंगे। तो ज़रा चेक करते हैं, 30,000 में आप डिडक्शन कितनी माइनस करेंगे, 50%। 20,000 में कितनी करेंगे, 15%। 6,000 में से कितनी माइनस करेंगे, निल। अब ज़रा डिडक्शन का टोटल करते हैं, कहीं ये 20,000 से ज़्यादा तो नहीं है? नहीं, इसका टोटल है 18,000। क्योंकि टोटल आपका 20,000 से कम है, अब आप हर कमीशन में से उसकी डिडक्शन माइनस अलग-अलग करेंगे। सो 30,000 minus 15,000, 20,000 minus 3,000 and 6,000 minus nil, और आपके पास आ गई टैक्सेबल इनकम जिसका टोटल बना 38,000। Okay, so this was all regarding presumptive incomes. Okay, और कब ये अप्लाई होती हैं, क्या रूल्स हैं, क्या सेक्शंस हैं, ये सब हम डिटेल में कर चुके हैं। Thank you.